अगर दोस्तों यह है पार्ट टू इन्वेंशन और इन्वेंटर्स का हमने पार्ट वन कम्प्लीट कर लिया है तो गाईज अगर आपने उसको नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है आप उसे जरूर देखिए क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में जो भी ट्रिक्सम पढ़ेंगे वो पार्ट वन से ही रिलेटेड है और दोस्तों मेरी जो पहले रिक्वेस्ट थी आपसे वही रिक्वेस्ट अभी भी रहेगी अगर किसी भी इन्वेंशन से रिलेटेड आपको कोई भी मज़िदार ट्रिक आती है या आप बना सकते हैं तो दोस्तों उसे हमाय साथ जरूर शेयर कीजेगा तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे जनरेटर या डैनेमो ठीक है इस दो पाइडे को माइकल की शादी है ठीक है और शादी भी हमें आप देखते होगे कि लोग जनरेटर लगा के रखते हैं ताकि बिजली वगयरा की कोई दिक्कत ना हो ठीक तो इस तरीके से आप लिंक करके इसको याद कर सकते हो तो गैस अगला है हमारा पॉकिट वॉच्च का पविशकार किया था पीटर हैंड लिन ने 1510 के करीब ठीक है दोस्तों तो गैस इसको देखिए पीटर में आपको पीटने जैसा साउंड आ रहा है ठीक है अब पीटर पीटेगा या पिटेगा अभी थोड़ी दिर में पता चल जाएगा और गैस हैंड लिन में आपको लास ये भी कोई ट्रिक है अगला है दोस्तों रिस्ट वाच तो गैस रिस्ट वाच का विशकार 1868 के करीब पटैक फिलिपे ने किया था ठीक है तो अब इसे देख लेते हैं कैसे याद करेंगे तो गैस पटैक में आपको पटक जैसा साउंड आ रहा है ठीक है तो जो रिस्ट है अगर उसको पटकेंगे तो वो टूट जाएगी जाहिर सी बात है ठीक है नहीं टूट जाएगी तो क्या करना पड़ेगा फिलिपे यानि कि फिर लेनी पड़ेगी ओके आखिर कब तक सहना पड़ेगा ये सब तो गैस अगला है यूएस बी यूएस बी का अविशकार कि किजेगा नेक्स्ट है दोस्तो माइक्रोस्कोप माइक्रोस्कोप का अविशकार सोलवी शताबदी के करीब जकारियास जैनसेंज ने किया था ठीक है तो गाइस मैं आपको फिर से आद दिलाना चाहूंगी ऐसी बहुत सारी इंवेंशन्स हैं जिसके बारे में मैं ट्रिक न स्केट बॉर्ट के लिए ठीक है और लास्ट में ट्रेवी थिक के ठीक हो ठीक है तो तक मतलब जो ट्रेन चोडी चोडी सी, तो ट्रेन तुम्हारी चोडी होती है, ठीक है, तो गाइस देखिए, उस समय में ट्रेन में ट्रैवल करना कोई आम बात नहीं होती थी, सिर्फ और सिफ रिच लोग ही अफॉर्ड कर सकते थे ट्रेन में ट्रैवल करना, ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हो अगला है दोस्तो कैमरा, कैमरे का अविश्कार 1685 में जोहान जहांग ने किया था, ठीक है दोस्तो जोहान जहांग अब बात कर लेते हैं दोस्तो ग्लोब की, ग्लोब का अविश्कार किस ने किया सो ग्लोब का अविश्कार 1492 में Martin ने किया था, ठीक है तो आप guys देख लेते हैं, इसको याद कैसे करना है मार्टिन में आपको Morten जैसा sound आ रहा होगा, ठीक है तो Morten की जो coil होती है आपने देख़ी होगी, गोल-گोल होती है और हमारा जो globe है, वो भी गोलगोल होता है और गोलगोल घुमता ही है ठीक है तो मॉर्टीन से आप ऐसे थोड़ा लिंक कर सकते हो और मॉर्टीन करता क्या है दोस्तों तो ये ग्लोब पर जितने भी मच्छर है यानि प्रिस्वी पर जितने भी मच्छर है उनको बेरहमी से मार देता है तो बेहम बेरहम थोड़ा थोड़ा ऐसे sound करके आप याद कर लेना, तो गाइज अगला है microwave oven इसका अविश्कार किस ने किया था? गाइज इसका अविश्कार किया था Pancy Spencer ने 1946 में, तो Gancy एक लड़का है, कहां का है? तो स्पेंसर में आपको स्पें के शहर या स्पें के शहर जैसा साउंड आ रहा है तो स्पें के शहर का एक लड़गा है पैंसी जिसने क्या किया है फैंसी अवन लिया है तो इस तरीके से आप थोड़ा राइमिंग बनाके याद कर सकते हो अगला है दोस्तो निमाटिक टाइर्स इसका अविश्कार किस ने किया सो गैज निमाटिक टाइर्स का अविश्कार 1887 के दौरान जे भी डनलप ने किया था ठीक है जे भी डनलप तो गैज अब बात कर लेते हैं सबसे तेश चलने वाले वाहन की स्कूटर ठीक है दिलों का शूटर है मेरा स्कूटर गैस इसका अविश्कार किया था ग्रेंड विले ब्रेड शौने ओके सो गैस ब्रेड शौ में आपको ब्रेड शौप जैसा साउंड आ रहा है हम जाएंगे ब्रेड की शौप पे स्कूटर से ठीक है और क्या लेकर आएंगे दोस्तो तो देखिए ग्रेंड विले में अगर आप एन हटा दोगे तो ग्रेवी लग जाएगा ग्रेवी जैसा साउंड लाजाएगा तो हम ब्रेड की शौप से क्या लेकर आ रहे है ग्रेवी ठीक है स्कूटर पे बैटके ब्रेड की शौप पे ग्रेवी लेने जा रहे है अच्छा तो ग्याज अगला अविश्कार है सूटकेस इसका अविश्कार किया था बर्नाड सैडोने 1970 के दोरान तो ग्याज अब इसका थोड़ा सा हम पोस्माटम कर लेते हैं ताकि ये हमें याद हो जाए तो देखिए बर्नाड में आप थोड़ी सी देर के लिए जो B.E.R. है उसको बर जो है उसको आप बार पढ़ लीजे ठीक है और जो नाड है उसमें नर जैसा साउंड आ रहा है ठीक है बार और नर सूटकेस में आपको केस तो नजर आई रहा होगा ठीक है और जो शुरू का जो अक्षार है साउंड है स्यू तो S.U.E. इसका मिनिंग होता है मुकद्दमा चलाना ठीक है अगर हम किसी नर पे बार बार केस करेंगे और मुकद्दमा चलाएंगे तो वो बंदक क्यासा हो जाएगा तो सूट केस किस ने बनाया था बरनार्ड सैडो ने ठीक है तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं अगला इंवेंशन है पेंट का तो गैस पेंट का अविश्कार किया था जैन वैन आईक ने 15th century में ठीक है जैन वैन आईक तो दोस्तों अगली इंवेंशन है सीमेंट की सीमेंट का अविश्कार किया था जोसेफ एसपडिन ने 1824 के अराउंड ठीक है दोस्तों तो देखिए आपको एसपडिन में DIN लास्ट में दिन जासा साउंड आ रहा है तो दिन में हम जो भी शेप देंगे सीमेंट को तो जो शेप में आपको जो भी शेप ऐसे आप कर सकते हैं तो दिन में हम सीमेंट से जो भी शेप देंगे वो आसानी से बन जाएगा तो aspadin में आपको as दिख रहा है तो उसको आप असानी इससे relate कर सकते हैं ठीक है अगला है दोस्तो battery बैटरी का अविश्कार किन होने किया था so guys इसका अविश्कार 1800 के around ऐलेज़ेंडरो वोल्टा ने किया था ठीक है तो दोस्तो बैटरी को हम power के साथ relate कर सकते हैं तो और जो वोल्टा है वो वोल्टेज जैसा साउंड कर रहा है तो वोल्टेज क्या है power supply है तो दोनों ही word में कहीं न कहीं power छुपा हुआ है तो इस तरीके से आप उसको थोड़ा relate करके याद करने की कोशिश कर सकते हैं ऐसी ट्रिक सुनके तो कोशिश ही की जा सकती है गैज अगला है पेपर क्लिप पेपर क्लिप का विशकार किया था जोहान वालर ने 1901 में ठीक है इससे पहले हमने एक और जोहान पढ़ा था जिन्नोंने कैमरे का विशकार किया था और ये हमारे सेकेंड जोहान है जिन्होंने पेपर क्लिप का अविश्कार किया है ठीक है दोस्तो तो दोस्तो अगला है ट्राफिक लाइट इसका अविश्कार किया था गैरेट मॉर्गन ने 1868 के अराउंड सो गाइज इसको हम याद करेंगे बिना ट्रिक के क्योंकि जो ट्रिक मेरे पास है वो बहुत ही बकवास है बडिया वाली कौन सी थी दोस्तो अगला है मैगनिफाइंग लैंस तो इसका अविश्कार किया था रोजर बेकन ने 13th सेंचुरी के अराउंड ठीक है रोजर बेकन न किया था सैमुएल कॉल्ट ने 1835 के अराउंड दोस्तो इससे पहले हमने एक और सैमुएल पढ़ा था जो की था स्टॉप वॉच्च का अविश्कारक सैमुएल वाट्सन जिसमें हमने एस डबलू की ट्रिक लगाई थी ठीक है यह हमारे सेकेंड सैमुएल है जिन्होंने रि या रिवॉल्वर से उनका मतलब होता है तो इस गोड़े को उस गोड़े के साथ कनेक्ट करके आप इसको याद कर सकते हो तो फ्रेंस अब हम बात कर लेते हैं सबसे भारी भरकम इन्वेंशन की जुकी है टैंक गैस टैंक का विश्कार किया था अर्नेस्ट स्विंटन और व विश्कार किया था है ना तो वो थे अर्नेस्ट मर्कैडियर अब यह है अर्नेस्ट स्विंटन तो देखो दोस्तों इस बार जो बर्ड है वो नेस्ट बना रही है हैंकी की मदद से यानि हैंकी लेकर वो नेस्ट बना रही है कहां पर टैंक पर ठीक है तो अर्नेस्ट और व स्टोरी बना के थोड़ा सा याद कर सकते हो कि जो बर्ड है वो नेस्ट बना रही है हैंकी लेकर टैंक पर और टैंक कितना बारी है तो टन जितना उसका वज़ान है मुझे तो वीडियो से बड़ी ये ट्रिक लग रही है next invention दोस्तो very very tough computer का विश्कार किस ने किया था so guys इसका विश्कार Charles Babies ने किया था 1830 के around तो दोस्तो अगला विश्कार है gloves या फिर हम क्या सकते हैं surgical gloves so guys इसका विश्कार किया था William Stewart Halsted ने 1894 के around so guys अभी अभी हमने एक और William के बारे में जाना था जिन्होंने tank का विश्कार किया था William Hanky और ये दूसरे हैं जिन्होंने gloves का विश्कार किया है so guys ये जो व्यक्ति हैं इन्होंने जो gloves का विश्कार किया वो अपनी wife के लिए किया था क्योंकि इनकी wife एक surgeon थी तो surgery करते समय उनकी skin को infection हो जाता था जो मतलब hands थे उन पे infection हो जाता था इस वज़ा से इन्होंने surgical gloves का विश्कार किया next है दोस्तो microphone guys microphone का विश्कार James Edward ने 1962 के around किया था ठीक है दोस्तों तो इससे पहले भी हमने एक James King के बारे में पढ़ा था जिन्होंने washing machine का विश्कार किया और ये दूसरे हैं जिन्होंने microphone का विश्कार किया यानी simply हम कह सकते है mic का विश्कार किया ठीक है दोस्तों तो guys ये James जो थे इनको गाने का बड़ा shock था ठीक है तो इन्होंने क्या किया mic में गाना गाना start किया माइक में गाना गाया तो लोगों ने क्या किया इनको पसंद किया और इनको अवार्ड दिया जो जो ad word है इसको आप अवार्ड से रिलेट कर सकते हो जो शब्द है इसको अवार्ड से रिलेट करके आप ऐसे याद कर सकते हो कि जेम्स ने माइक में गाना गाया तो लोगों ने इनको अवार्ड दिया तो जेम्स एड़ड ठीक है तो दोस्तो अब बात करते हैं कैल्कुलेटर का अविश्कार किस ने किया था तो गाइज अगर मैं यह बताऊं कि किस ने किया था तो ये तो एगो हर्ट अने वाली बत हो जाएगी नहीं किकि ये तो सभी को पताए किस ने किया है बेस पैसकल 1642 के अराउंड ठीक है दोस्तो तो guys अब हम बात कर लेते हैं rail engine की, rail engine का अविश्कार किस ने किया, guys rail engine का अविश्कार George Step Hanson ने 1825 के around किया था, ठीक है दोस्तो, George Step Hanson, अब guys अगर आपको ध्यान हो, तो हमने Step Hanson नाम से एक inventor पढ़े थे, जिन्होंने wheelchair का अविश्कार किया, है न, तो guys इसमें देखे Step Hanson data आगया, और उन्होंने क्या किया, rail engine का अविश्कार किया, इस तरीके से आप trick बना के याद कर सकते हैं, और जो rail है दोस्तों कैसे चलती है, तो जोर जोर से आवाज करके चलती है, तो George में आपको जोर जोर जैसा sound आ रहा है, तो ऐसे करके आप इसको याद कर सकते हो, अग रिलेट कर लो, ठीक है, और विलहम को वहम से, ठीक है, तो लोगों को वहम हो जाता था, कि X-ray करवाने से, कान रेड, यानि की कान रेड हो जाते थे, तो ये बात सुनके उनके रोंग्टे खड़े हो गए, ठीक है, अगला है दोस्तों, ग्रामोफोन का अविश्कार भी, Thomas Al 27 के अराउंड, तो दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं, परतंद होने वाली मशीन, यानि की डिश्वाशर की, सो गाइस, इस तरीके के अविश्कार का आइडिया, सिर्फ और सिर्फ लडिकी के दिमाग में ही आ सकता है, क्योंकि जिसको जो दिक्कत होती है, वो उसी को सॉल करने के लिए सॉलेशन ढूंता है, ठीक है, तो गाइस, जॉसेफिन गैरस कोकरन नाम की एक महिला थी, जॉसेफिन गैरस कोकरन, ठीक है, इन्हों ने डिश्वाशर का आविश्कार किया, आटोमेटिक डिश्वाशर, 1893 में, ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है दोस्तों, इसमें इनसान खुद को दोता है, ठीक है, नहाता दोता है, तो दोस्तों इसका आविश्कार किया है, जॉन माइकल कॉलर ने, 1883 के दोरा, ठीक है दोस्तों, तो कॉलर के तो आप आट भी देखते होगे, टीवी वगर आपे आते है ना इसके, तो गाइस, यह वही कोलर है, अगला है दोस्तों, थर्मोमेटर, गैस, थर्मोमेटर का अविश्कार, डैनियल गैबरियल फेरन हाइट ने किया था, 1714 के दोरान, तो दोस्तों, फेरन हाइट, हम सभी जानते हैं, थर्मोमेटर की युनिट है, तो आप इस तरीके से थोड़ा सा रिलेट करके इसको याद कर सकते हो, अगला है दोस्तों, मिक्सी, जह हम कह सकते हैं, मिक्सर क्राइंडर, तो दोस्तों, इसका अविश्कार, 1885 के दोरान, रफस इस्ट मेन ने किया था, ठीक है, तो दोस्तों, रफस में आपको रफ जैसा सांडार है, तो गैस, अगर कोई चीज रफ है, और अगर हम में उसको स्मूद करना है, एकदम बारीक पीसना है, तो हम मिक्सी का यूज करते हैं, ठीक है, तो इस तरीके से आप थोड़ा रिलेट करके इसको याद कर सकते हो, अगला है दोस्तों, होट एर बलून, इसका अविश्कार 1783 के दोरान, मॉंट गो फायर ब्रदर्स ने किया था दूस्तों, ठीक है, तो गाइस देखें इसको याद कैसे करना है, तो मॉंट को आप थोड़ा सा मॉंट के साथ रिलेट कीजिएगा, मॉंट ने मॉंटेन, ठीक है, और गो का मतलब जाना, तो गाइस जो होट एर बलून है, वो मॉंट जितनी उचाई तक तो चला ही जा प्रेट करके इसको ऐसे याद कर सकते हो, अगला है दोस्तों, फार एक्स्टिंग्यूशर, इसका अविशकार किया था जॉर्ज विलियम मैन बी ने, 1890 के दोरान, ठीक है दोस्तों, तो गाइस देखें, इससे पहले भी हमने जॉर्ज के बार में पढ़ा है, जॉर्ज स्टे इसको याद कर सकते हो, दीदी बस करो, और कितनी बेकार ट्रिक्स सनाओगी, सो गाइस अब बात कर लेते हैं, विंड मिल की, तो विंड मिल का अविशकार, 1854 के दोरान, डैनियल हैलाडे ने किया था, तो गाइस यह जो विंड मिल था, इसका अविशकार, कूँओं से पान निकालने के लिए किया गया था, जो फॉस्ट टाइम किया गया था, वो कूँओं से पानी निकालने के लिए किया गया था, ठीक है दोस्तो, तो गाइस इसको आप ऐसे याद करने की कोशिश कर सकते हो, कि जब लड़किया अपने बाल सीधे करवा लेती हैं, स्ट्रेट जाती है वो अपने बालों को इधर से उधर पटकती है जटकती है तो अपनी अदाय दिखाती है ठीक है इस तरीके से थोड़ा सा रिलेट करके आप याद कर सकते हो अगला है दोस्तो डाइनमाइट डाइनमाइट का अविश्कार अलफ्रेड नोबल ने किया था 1867 के तौरान तो गाइज ये वही वेक्ती है जिनके नाम पर नोबल प्रैस दिये जाते है ठीक है दोस्तो तो गाइज इस वीडियो का लास्ट इन्वेंशन हम पढ़ेंगे फाउंटेन पैन गाइस फाउंटेन पैन का अविश्कार 1884 में लेविस एट्सन वाटर मैन ने किया था ठीक है इसका थर्ड पार्ट लेकर आउंगी तो गाइस चैनल के साथ बने रहिएगा पढ़ते रहिए आगे बढ़ते रहिए जैहिन जै भारत